नमस्कार, देश दुनिया की बड़ी खबरों में आपका स्वागत है। आप देख रहे हैं Khabar Box और मैं हूं आपके साथ सुमन। आज के इस बुलेटिन में हम बात करेंगे मोदी के गढ़ गुजरात में दहाड़े Rahul Gandhi की, लुका छिपी का खेल खेल रही यूपी पुलिस की, Jio बायकॉट से मुश्किल में आए मुकेश अंबानी की, हाथरस हादसे के बाद पहली बार बोले भोले बाबा की, जानेंगे mamata banerjee के खिलाफ क्यों खड़े हुए गवर्नर आनंद बोस। बात करेंगे पीएम मोदी के विपक्ष खड़े हुए चंद्रबाबू नायडू की और बुलेटिन के अंत में हम जानेंगे क्या सच में जांच एजेंसियां अब भी मोदी के इशारों पर काम करती हैं। इसके साथ ही रोजगार समाचार में बात करेंगे आज कौन-कौन सी सरकारी नौकरियां निकली हैं और उनसे जुड़ा हुआ क्या है नया अपडेट। इसके अलावा और भी कई महत्वपूर्ण खबरों से आपको करवाएंगे रूबरू, लेकिन तमाम बड़ी खबरों से पहले एक नजर सुर्खियों पर। कड़े सुरक्षा इंतजाम के बीच मोदी के गढ़ गुजरात पहुंचे Rahul Gandhi, कांग्रेस कार्यकर्ताओं को किया संबोधित। राजकोट गेम जोन हादसे और मोरबी पुल हादसे के पीड़ितों से भी की मुलाकात। दिल्ली एनसीआर में टमाटर ने छुआ आसमान, सौ रुपए किलो पहुंची कीमतें। वहीं आलू प्याज ने भी दिखाए तेवर। खुदरा मूल्य पर जहां आलू 40 तो प्याज 50 रुपए किलो बिक रहा। Jio के बायकॉट करो, बीएसएनएल में पोर्ट कराओ, पहले फ्री लालच बाद में थोड़ा बढ़ाया, अब तो हद ही पार कर दी। बड़े रिचार्ज के दामों पर फूटा लोगों का गुस्सा। अयोध्या की तरह गुजरात में भी बीजेपी को हराएंगे, कांग्रेस नेता Rahul Gandhi ने पीएम मोदी पर कसा तंज, बोले कि मोदी अयोध्या से लड़ना चाहते थे लेकिन हार के डर से वाराणसी गए, वहां भी मुश्किल से जीते। घटना से दुखी हूं, दोषी बख्शे नहीं जाएंगे, जो उपद्रवी हैं उन्हें छोड़ा नहीं जाएगा। हाथरस हादसे के बाद पहली बार सामने आए भोले बाबा का बयान। वहीं सत्संग के मुख्य आयोजक देव प्रकाश मधुकर दिल्ली से हुए गिरफ्तार, एक लाख रुपए का था इनाम। नीट यूजी पेपर लीक नहीं हुआ, सुप्रीम कोर्ट में सरकार की दलील पर बरसे कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे, बोले कि लाखों युवाओं का भविष्य हो रहा बर्बाद। हाथरस कांड में हुई गिरफ्तारियों पर सपा प्रमुख अखिलेश यादव ने उठाए सवाल, कहा कि छोटी मोटी गिरफ्तारियों से नाकामी छुपा रही सरकार, हादसे की न्यायिक जांच होनी चाहिए। mamata banerjee ने उड़ाई संविधान की धज्जियां, उपचुनाव जीत कर आए दो टीएमसी विधायकों को दिलाए स्पीकर पद की शपथ। बंगाल गवर्नर आनंद बोस हुए खफा, संविधान के आर्टिकल 188 का हवाला देते हुए बताया असंवैधानिक, राष्ट्रपति मुर्मू को लिखी चिट्ठी। भारी बारिश ने रोकी अमरनाथ यात्रियों की चाल, 16 राज्यों में आज और कल भारी बारिश का रेड अलर्ट जारी। वहीं असम में बाढ़ से तबाही तो उत्तराखंड हिमाचल में भूस्खलन का कहर। आंध्र प्रदेश में जारी रहेगा मुस्लिम आरक्षण, पीएम मोदी से मुलाकात के अगले दिन ही बोले सीएम एन चंद्रबाबू नायडू, कहा कि मुसलमानों को दिया गया आरक्षण सामाजिक न्याय के लिए है, ना कि तुष्टिकरण के लिए। ये लोको पायलट बाहर से लाए गए हैं, हमारी लॉबी से नहीं। Rahul Gandhi की दिल्ली में लोको पायलट से मुलाकात पर रेलवे बयान से छिड़ा विवाद, बीजेपी ने शेयर किया वीडियो।
ब्रिटेन में लेबर पार्टी ने जीती 400 पार सीटें, तो कांग्रेस नेता शशि थरूर ने कसा बीजेपी पर तंज, कहा कि अब की बार 400 पार हुआ लेकिन किसी दूसरे देश में। जम्मू कश्मीर में अमरनाथ यात्रा के बाद किसी भी समय हो सकता है विधानसभा चुनाव का ऐलान, इलेक्शन कमीशन ने 10 जुलाई को बुलाई अहम बैठक। अमरनाथ गुफा मंदिर में यात्रा शुरू होने के सातवें दिन ही बाबा बर्फानी हुए अदृश्य, पहली बार हुआ ऐसा। अब यहां आने वाले श्रद्धालुओं को सिर्फ पवित्र गुफा के ही होंगे दर्शन। जम्मू कश्मीर में भाजपा 90 सीट पर लड़ेगी विधानसभा चुनाव, अकेले अपने बूते सरकार बनने पर जोर देगी बीजेपी। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने दिल्ली में चुनाव की रणनीति पर की चर्चा। भारत में बड़ी मोबाइल रिचार्ज की कीमतों पर केंद्र पर बरसा विपक्ष, कहा कि दूरसंचार कंपनियों को बिना किसी निगरानी और विनियमन के एकतरफा दरों में वृद्धि करने की अनुमति कैसे दी जा सकती है। वहीं केंद्र सरकार बोली कि भारत में मोबाइल शुल्क सबसे कम, कांग्रेस के दावे बेबुनियादी। ओएनजीसी में नवासी और एसएआईएल में दो सौ उनचास पदों पर निकली बम्पर वैकेंसी। वहीं एमपीपीएससी में मेडिकल ऑफिसर बनने का सुनहरा मौका। इसके अलावा सभी सरकारी नौकरियों की ताजा अपडेट पाने के लिए गूगल में अभी विजिट करें R K alert dot in website पर। Rahul Gandhi का अहमदाबाद में हुआ विरोध, वीएचपी और बजरंग दल ने फूके पुतले, पुलिस ने हिरासत में लिया। भाजपा की वॉशिंग मशीन सभी ने देखी है, सभी जानते हैं कि जांच एजेंसियां किसके लिए काम करती हैं। दिल्ली जल बोर्ड मामले में ईडी के छापे पर मंत्री आतिशी बोली कि बीजेपी को समर्थन देने के बाद अजीत पवार, प्रफुल्ल पटेल और हिमंत बिस्वा शर्मा के खिलाफ भी भ्रष्टाचार के मामले बंद हो गए हैं। कट्टरपंथी जलीली को 30 लाख वोटों से हराकर ईरान के नौवें राष्ट्रपति बने मसूद पेजेश्कियान। ये मुस्लिम देश में हिजाब का विरोध करते हैं और अमेरिका को दुश्मन मानते हैं। चार जून के बाद कुछ नया घटनाक्रम हुआ, इसकी वजह से केजरीवाल को अरेस्ट किया गया। शराब नीति केस से जुड़े मामले में सीबीआई बोली बाकी आरोपियों की जांच पूरी, दिल्ली सीएम की बाकी। आरोपियों को सख्त सजा मिलेगी, सरकार उठाएगी ठोस कदम। तमिलनाडु के बीएसपी अध्यक्ष की हत्या पर बोले सीएम स्टालिन। डेढ़ साल पहले योगी अल नीनो की भविष्यवाणी, मौसम संबंधी आपदाओं की पूर्व सूचना देने का नया मॉडल एक्सआरओ विकसित। 10 ग्राम 24 कैरेट सोना 710 रुपए बढ़कर तिहत्तर हजार आठ सौ पर पहुंचा। वहीं एक किलो चांदी सोलह सौ रुपए बढ़कर चौरानवे हजार आठ सौ में बिक रही। अनंत राधिका की संगीत सेरेमनी में जस्टिन बीबर का हुआ परफॉर्मेंस। जावेद जाफरी की बेटी ने सिंगर को गले लगाया। बॉलीवुड स्टार्स के साथ अंबानी परिवार भी थिरका। ब्रिटेन की संसद में भारतीय मूल के सांसदों का बोलबाला, उनतीस उम्मीदवारों ने जीता चुनाव, सिखों ने भी बनाया रिकॉर्ड। 12 सदस्य सिख समुदाय ने जीते।
यूपी में कतई बख्शा नहीं जाएगा भूमाफिया, अवैध कब्जे को लेकर सीएम योगी आदित्यनाथ ने अधिकारियों को दिए सख्त निर्देश, बोले किसी भी दिशा में बख्शे न जाएं दबंग, अपनाएं जीरो टॉलरेंस की नीति। जम्मू कश्मीर के कुलगाम में सुरक्षा बलों आतंकियों के बीच मुठभेड़ में एक जवान हुआ शहीद, दो से तीन आतंकियों के छिपे होने की खबर, सर्च ऑपरेशन जारी। केरल में इंसानी दिमाग खाने वाले अमीबा का चौथा केस आया सामने, चौदह साल का लड़का हुआ संक्रमित, तीन बच्चों की पहले हो चुकी है मौत, नाक के जरिए शरीर में घुसता है बैक्टीरिया। पीपीएफ में हर महीने पाँच सौ रुपए का निवेश बनाएगा लखपति, इसमें सात दशमलव एक प्रतिशत ब्याज के साथ इनकम टैक्स में भी मिलेगी छूट। इस स्कीम में पंद्रह साल का रहता है मैच्योरिटी पीरियड। जून 2024 में देश भर में टोटल अठारह लाख पिचानवे हजार पाँच सौ बावन गाड़ियां बिकी। हीरो ने तीन दशमलव सत्तानवे लाख टू व्हीलर बेचे, वहीं फोर व्हीलर में एक दशमलव तेरह लाख कारें बेचकर मारुति टॉप पर। जो इस्लाम में पैदा नहीं हुए वो बदकिस्मत, mamata banerjee के करीबी फिरहाद हकीम के बयान से मचा बवाल। ये तो थी सुर्खियां, अब चलते हैं आज की बड़ी खबरों की ओर। खबरों में सबसे पहले हम बात करेंगे मोदी के गढ़ गुजरात में दहाड़े Rahul Gandhi की। जी हां, बीते दिन Rahul Gandhi अहमदाबाद पहुंचे, जहां उन्होंने मोदी पर तेज तर्रार हमला बोला। इस दौरान Rahul Gandhi ने बीजेपी की दुखती रग पर अयोध्या की चर्चा की और पीएम मोदी से जुड़े हुए आंतरिक राज की पोल खोली। साथ ही राहुल ने बड़ा दावा करते हुए कहा कि पीएम इन चुनाव में बाल बाल बचे, नहीं तो वाराणसी की जनता मोदी को धूल चटा देती। तो ऐसे में क्या है पूरी खबर, देखिए हमारे इस खास रिपोर्ट से। लोकसभा में विपक्ष के नेता Rahul Gandhi बीते दिन गुजरात दौरे पर अहमदाबाद पहुंचे। राहुल के पहुंचने से पहले विश्व हिंदू परिषद और बजरंग दल कार्यकर्ताओं ने उनके पुतले जलाए। कार्यकर्ता संसद में राहुल के कथित हिंदू विरोधी बयान का विरोध कर रहे थे। पुलिस ने इन्हें हिरासत में ले लिया। विरोध के बीच ही राहुल अहमदाबाद में कांग्रेस कार्यालय पहुंचे, जिसके बाद Rahul Gandhi ने अपने कार्यकर्ताओं को संबोधित किया। इस दौरान राहुल ने भाजपा और नरेंद्र मोदी पर जमकर निशाना साधा। राहुल ने कहा कि हम सब मिलकर उन्हें गुजरात में हराएंगे। हम नरेंद्र मोदी और बीजेपी को गुजरात में वैसे ही हराएंगे जैसे हमने उन्हें अयोध्या में हराया था। राहुल ने एक बार फिर बीजेपी की दुखती रग पर हाथ रखा। राहुल ने कहा कि एयरपोर्ट बनने से अयोध्या के किसानों की जमीन चली गई। अयोध्या के लोग इस बात से नाराज थे कि राम मंदिर के उद्घाटन में अयोध्या से किसी को भी आमंत्रित नहीं किया गया था। जो आंदोलन आडवाणी जी ने शुरू किया था, जिसका केंद्र अयोध्या था, उस आंदोलन को इंडिया अलायंस ने अयोध्या में हरा दिया है। देश के नेता प्रतिपक्ष ने कहा कि मैं संसद में सोच रहा था कि उन्होंने राम मंदिर का उद्घाटन कर दिया। उद्घाटन में अडानी और अंबानी तो दिखे, लेकिन कोई गरीब वहां नजर नहीं आया। मैं आपसे कहने आया हूं कि उन्होंने हमारे ऑफिस पर हमला किया है, हमें डरना नहीं है। उन्होंने हमें चैलेंज किया है। चैलेंज ये है कि हमें मिलकर भाजपा को गुजरात में हराना है। अब कांग्रेस पार्टी नरेंद्र मोदी और भाजपा को गुजरात में हराएगी। साथ ही राहुल ने बड़ा दावा किया कि पीएम मोदी अयोध्या से लोकसभा चुनाव लड़ना चाहते थे, लेकिन वहां तीन सर्वे करने वालों ने कहा कि अगर आप अयोध्या से चुनाव लड़ोगे तो हार जाओगे और राजनीतिक कैरियर खत्म हो जाएगा, जिसके बाद मोदी ने अपने हाथ पीछे खींच लिए। Rahul Gandhi ने कहा कि वाराणसी में हमसे छोटी सी गलती हो गई। पीएम मोदी के एक लाख वोटों से जीतने का मतलब है कि मुश्किल से जान बची है। बचाना तो सीएम योगी चाहते थे, हाथरस में हुए हादसे से ऐसा आरोप अखिलेश यादव ने लगाया है। साथ ही कहा है कि प्रशासन निर्दोष लोगों की छोटी मोटी गिरफ्तारियां करके अपने नाकामी छुपाकर पल्ला झाड़ना चाहती है। तो ऐसे में क्या है पूरी खबर, देखिए हमारे इस खास रिपोर्ट में। उत्तर प्रदेश के हाथरस में हुए हादसे पर प्रशासन की कार्रवाई को लेकर समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष अखिलेश यादव ने यूपी की योगी आदित्यनाथ सरकार पर निशाना साधा है। सपा अध्यक्ष ने इस मामले में छोटी मोटी गिरफ्तारियों को षड्यंत्र बताया और इन गिरफ्तारियों की न्यायिक जांच की मांग की है। सपा अध्यक्ष अखिलेश यादव ने सोशल मीडिया एक्स पर उन्हें लिखे गए एक पत्र को शेयर करते हुए गिरफ्तारियों पर सवाल उठाए। ये चिट्ठी उन्हें हाथरस हादसे में पूछताछ के लाए गए राम लड़त यादव के बेटे अंकित यादव ने लिखी थी, जिसमें अंकित ने दावा किया है कि उनके पिता घटनास्थल से दो किलोमीटर दूर थे, लेकिन फिर भी पुलिस उनके पिता को ले गई। इस घटना से उनका कोई वास्ता नहीं है। अखिलेश यादव ने लिखा, यूपी शासन प्रशासन हाथरस हादसे में अपनी नाकामी छुपाने के लिए छोटी मोटी गिरफ्तारियां दिखाकर सैकड़ों लोगों की मौत से अपनी जिम्मेदारी का पल्ला झाड़ना चाहता है। अगर ऐसा हुआ तो इसका मतलब ये निकलेगा कि इस तरह के आयोजन में हुई शासनिक प्रशासनिक विफलता से किसी ने कोई सबक नहीं लिया और ऐसी दुर्घटनाएं भविष्य में भी दोहराई जाएंगी। उन्होंने कहा कि शासन प्रशासन किसी खास मंशा से व्यर्थ में ऐसे लोगों को गिरफ्तार कर रहा है जो मूल आयोजन से दूर थे और गिरफ्तारी के बाद उनको ही दोषी ठहराए जाने की तैयारी कर रहा है। गिरफ्तारियां स्वयं में एक षड्यंत्र है। इन गिरफ्तारियों की तुरंत न्यायिक जांच हो, जिससे यूपी की भाजपा सरकार का खेल जनता के सामने लाया जा सके। अगर भाजपा सरकार ये कहती है कि उन्हें आयोजन से उसका कोई लेना देना नहीं था, तो फिर भाजपा सरकार को सत्ता में रहने का कोई हक नहीं है। इस कार्यक्रम में आए अधिकांश गरीब लोग दुखी, शोषित, पीड़ित और वंचित, दमित थे। इस आधार पर इसका मतलब तो ये भी निकलता है कि ऐसे लोगों से भाजपा सरकार का कोई सरोकार नहीं है, जबकि सबसे पहले सरकार का ध्यान ऐसे लोगों की तरफ ही जाना चाहिए। ध्यान तो रिचार्ज प्लान बढ़ाने के बाद रिलायंस Jio ने भी खींचा है, जिस पर सत्ता पक्ष व विपक्ष के बीच जंग छिड़ गई है। वहीं बीच में उपभोक्ता भी कूद पड़े हैं। उन्होंने मुकेश अंबानी और केंद्र सरकार पर जमकर हमला बोला है, साथ ही Jio बायकॉट करने की अपील कर रही हैं। तो ऐसे में क्या है पूरी खबर, देखिए इस खास रिपोर्ट में। मुकेश अंबानी की अगुवाई वाली रिलायंस Jio ने हाल ही में टैरिफ बढ़ोतरी की घोषणा की, जिससे उसके सभी प्लान्स की कीमतें बढ़ गई हैं। इससे तुरंत बाद भारतीय एयरटेल और वीआई ने भी कीमतों में बढ़ोतरी की घोषणा की। उन्होंने प्लान की कीमतों में 25% तक की बढ़ोतरी की है। नए प्लान 3 जुलाई से लागू हो गए हैं। रिचार्ज महंगे होने पर बीते दिनों से सोशल मीडिया पर बहस छिड़ी हुई है।
कुछ यूजर्स Jio को बायकॉट के लिए कह रहे हैं। सोशल मीडिया एक्स पर हंसराज मीणा नाम से वेरीफाइड यूजर्स ने लिखा है कि मुफ्त नेट देकर पहले लोगों को आदत लगाई, अब Jio 10 गुना वसूली कर रहा है। टेलीकॉम बाजार में कंपनियों की ये मनमानी लूट नहीं चलने देंगे। वहीं डॉक्टर संजय नाम से यूजर्स ने लिखा कि अपने बेटे की शादी का बोझ मुकेश अंबानी ने Jio के रिचार्ज बढ़ाकर देश की जनता पे डाल दिया है। आज से मैं Jio का बहिष्कार कर रहा हूं और देश के बीएसएनएल को अपनाने की मुहिम चला रहा हूं। इसके अलावा रिचार्ज के दाम बढ़ने पर कांग्रेस ने भी केंद्र सरकार पर जमकर निशाना साधा है और कहा कि यह प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व वाली सरकार के तीसरे कार्यकाल का जनता के लिए उससे मित्रवादी पूंजीवादी का प्रसाद है। कांग्रेस महासचिव रणदीप सुरजेवाला ने सवाल किया कि मोदी सरकार ने 109 करोड़ सेलफोन उपभोक्ताओं की जेब में चौंतीस हजार आठ सौ चौबीस करोड़ की वसूली की अनुमति क्यों दी। उन्होंने कहा कि देश के 109 करोड़ cellphone users Reliance Jio, Airtel और वोडाफोन का सेलफोन इस्तेमाल करते हैं। मोदी सरकार ने इन 109 करोड़ सेलफोन यूजर्स पर सालाना चौंतीस हजार आठ सौ चौबीस करोड़ रुपए का बोझ डाल दिया है। मोबाइल शुल्क बढ़ाने से क्या Jio को फायदा होगा या नुकसान उठाना पड़ेगा, हमें कमेंट करके जरूर बताएं। वीडियो पसंद आया है तो लाइक कीजिए और हाँ, अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस जरूर कर लीजिएगा।